नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो दोस्तों, थोड़ा आपको शोर की आवाज़ आ रही होगी, पड़ोस में कहीं पे कोई फंक्शन चल रहा है तो वो माइक पर कुछ गीत गाए जा रहे हैं, तो लोग गीत गाए जाते हैं, वो सब हो रहा है। तो प्लीज़ उसके लिए मुझे माफ़ कीजिएगा क्योंकि साउंड प्रूफ कमरा नहीं है मेरा, इसलिए प्रॉब्लम होती है। थोड़ी जगह भी चेंज की है क्योंकि दूसरी जगह पे और ज़्यादा आवाज़ आ रही थी, तो ये है। बाकी चलते हैं, आज का जो वीडियो है वो है सैयद मुजम्मिल शाह का और Pakistan passport fourth worst why, history of Pakistan passport. तो जी हाँ, ये बिल्कुल सही बात है कि पिछले कई सालों से कई सालों से लगातार पाकिस्तान ने ये रिकॉर्ड कायम रखा है कि वो दुनिया का चौथा सबसे खराब पासपोर्ट बना हुआ है। हर बार रैंकिंग आती है पिछले कई सालों से, हर बार दावे किए जाते हैं कि हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, और हर बार जो है वही चौथा सबसे खराब पासपोर्ट, चौथा सबसे खराब पासपोर्ट। तो सारे स्क्रीनशॉट मैंने लगा दिए हैं, आप देखते रहिए कि हर साल हर बार जब भी ये आती है पाकिस्तानी न्यूज़पेपर्स में खबर छपती है और पाकिस्तानी बस पढ़ के, और अंग्रेजी तो आती नहीं ना ज्यादातर पाकिस्तानियों को, उर्दू में छपती है कि नहीं छपती है I don't know, ज्यादातर को पता भी नहीं होगा, ज्यादातर को मतलब भी नहीं होगा कि क्या होता है रैंकिंग उनकी, असली तो सुपर है। तो चलिए, कम से कम सैयद मुजम्मिल ने इस पर बोलना शुरू किया है और इस पर वीडियो बनाया है, तो बड़ा ज्ञान बढ़ सकता है हमारा। और क्या क्या ये जानकारी देते हैं, चलिए देखते हैं।
1970 में पाकिस्तान का पहला गैर मुतनाज़ इलेक्शन, अनडिस्प्यूटेड इलेक्शन हुआ, जिसके बाद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो प्राइम मिनिस्टर बने और उनकी तकरीर मुझे आज तक याद है। जलसे में खड़े होकर उन्होंने कहा कि ये कौम एक अजीम कौम बनेगी, ये कौम दुनिया का लोहा बनेगी।
ये कौम एक अजीम कौम बनेगी, ये कौम दुनिया का लोहा बनेगी। कबूल है आपको इस कौम को दुनिया का लोहा बना के करेगी।
लेकिन उस अजीम कौम की सूरत हाल अनफॉर्चुनेटली आज ये हो चुकी है कि उसका हरा पासपोर्ट दुनिया का चौथा बदतरीन पासपोर्ट डिक्लेयर किया गया है, the fourth worst passport in the world. और जो मुल्क जो कि जिनसे हम आगे हैं, जिनसे हम बेहतर हैं, उसमें अफ़गानिस्तान, इराक़ और सीरिया आता है। ये तीन वो मुल्क है जो कि जंग से बर्बाद हो चुके हैं और इसके बाद पाकिस्तान का नंबर आता है, जो कि यकीनन एक ह्यूमिलिएशन का एस्पेक्ट है पाकिस्तानियों के लिए, उन बेचारे पाकिस्तानियों के लिए जो कि इस पासपोर्ट को लेके बाहर जाते हैं, ना उनकी कोई इज़्ज़त की जाती है, स्टीरियोटिपिकल एटीट्यूड उनकी तरफ रखा जाता है, डबल सर्च किया जाता है एयरपोर्ट के ऊपर, हर कोई शक की निगाह से देखता है कि आप यहाँ करने क्या आए हैं, पर्सनल असेसमेंट के इंटरव्यूज़ देने पड़ते हैं। हालांकि जो फर्स्ट वर्ल्ड नेशंस हैं वो जब वीज़ा अप्लाई करती हैं उनके कोई पर्सनल असेसमेंट के इंटरव्यूज़ इस तरह के नहीं होते कि हर किसी को अलग अलग बुला के पूछें कि आप क्या लेने जा रहे हैं, आप क्या करेंगे, क्या आप वापस आ जाएंगे या नहीं, क्योंकि ट्रस्ट ही किसी को नहीं है कि इस मुल्क का शहरी जब ये मुल्क छोड़ेगा और बाहर जाएगा तो उसका वापसी का दिल करेगा, क्योंकि सबको, पूरी दुनिया को इल्म है कि यहाँ सूरत हाल क्या है। इनफैक्ट इस साल की ये खबर है कि नादरा, जिसके पास डाटाबेस है पूरे पाकिस्तानी शहरियों का, उसने ये कहा कि हमारे पास लैमिनेशन पेपर ख़त्म हो चुका है, इतने ज़्यादा शहरियों ने दरख्वास्त दी है कि हमें पासपोर्ट चाहिए, इतने बड़े नंबर में Pakistanis want to leave this country. और साथ साथ ये कि जो मुल्क छोड़ देते हैं उनके साथ ये सलूक जो होता है वो इतना बुरा होता है, क्योंकि चौथा बुरा पासपोर्ट जब आपके हाथ में हो तो उसके बाद आपको सिर्फ़ और सिर्फ शक की निगाह से देखने के अलावा दुनिया की कम्युनिटी के पास भी कोई चारा नहीं है। तो सबसे पहले तो आपको ये बताएंगे कि किस रैंकिंग के मुताबिक ये हुआ। ये हेनली एंड पार्टनर्स 2024 की रैंकिंग है जो कि यूके की एक कंपनी है। ये डाटा ओरिजिनेट इसका जो करता है वो इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन का डाटा है, जो कि ये डिटरमिन करती है कि किस मुल्क के हालात के मुताबिक, वहाँ के शहरियों के ट्रेंड के मुताबिक और किस तरह से वहाँ के शहरी ट्रैवल करते हैं, किन पर्पसेस के लिए करते हैं और दुनिया के ममालिक के साथ उनके ताल्लुकात कैसे हैं, डोमेस्टिक पॉलिटिक्स की सूरत हाल क्या है। ये सारे जो फैक्टर्स जिनको वो कंसीडर करते हैं रैंकिंग देने से पहले, ये उनमें शामिल है। तो क्या वजह है कि पाकिस्तान का पासपोर्ट दुनिया का बदतरीन पासपोर्ट की लिस्ट में टॉप फाइव में आता है, हालांकि बहुत से और ममालिक हैं जो पाकिस्तान से ज़्यादा गरीब हैं। अगर पॉवर्टी इंडेक्स की बात की जाए, पॉवर्टी रैंकिंग्स की बात की जाए, तो उसमें पाकिस्तान 54 या 55 पर आता है। लेकिन बहुत से ऐसे मुल्क जो कि शदीद गरीब हैं उसके बावजूद उनका पासपोर्ट हमसे बेहतर इसलिए है कि सबसे पहला मसला जो है वो ओवर स्टेइंग का है। पाकिस्तानी शहरी जब बाहर जाते हैं तो वो वहाँ पर कोई टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई करके वापस आने का नाम नहीं लेते। सबको मालूम होता है कि अगर किसी को टूरिस्ट वीज़ा भी दिया तो मोस्ट प्रॉबेबली चांस यही है कि ये बंदा मुल्क में वापस नहीं जाएगा। इसके लिए बड़ी बड़ी मिसालें भी हैं जो हमें ह्यूमिलिएट कर चुकी हैं, जिस तरह के हम देखते हैं कि बहुत से फ़्लाइट अटेंडेंट या एयर स्टूवर्ड जो होते हैं, जो एयरलाइंस का स्टाफ होता है, वो वहाँ पर अक्सर उतर के गायब हो जाता है, वापस नहीं आता। बहुत मरतबा
ये तो अलग बात है कि गायब हो जाता है, कम से कम उसको इस देश से, अपने देश पाकिस्तान से पिंड चुड़ाना है, वो भाग जाते हैं, गायब हो जाते हैं। लेकिन आप यकीन करेंगे कि टूरिस्ट वीजा पर जाकर वहां पर क्राइम भी करना शुरू कर दिया पाकिस्तानियों ने। लेटेस्ट जो खबर आई है, अंग्रेजी पर मैंने वीडियो बनाई थी डीडी ग्लोबल पर, कि कंबोडिया में दो पाकिस्तानियों को गिरफ्तार किया कंबोडिया के पुलिस ने, और वहां पर उन्होंने इंडियन को किडनैप कर लिया था। आप समझ रहे हैं? और वो टूरिस्ट वीजा पर गए थे, वो घूमने गए थे, और वहां पर उन्होंने दो इंडियंस को अगवा कर लिया और उनसे फिरौती मांग रहे थे, पकड़े गए। इधर टर्की वाले परेशान है पाकिस्तानियों से। अभी पिछले हफ्ते तीन पाकिस्तानियों को वहां पर पकड़ा गया, वहां भी उन्होंने इंडियन को एक को किडनैप कर लिया था। दोनों के स्क्रीनशॉट में लगा दिए हैं मैंने, आप चेक कर लीजिए, खबर सच्ची है। अब बताइए कि पिछले एक हफ्ते में पांच पाकिस्तानी दो अलग अलग देशों में पकड़े गए, तीन टर्की में, दो कंबोडिया में, और दोनों ने वहां पर इंडियंस को अगवा किया। अब टर्की वाले पता नहीं वहां पर रह रहे थे या क्या थे, लेकिन ये तो टूरिस्ट वीजा पर गए थे कंबोडिया, और वहां पर किडनैपिंग का काम चालू कर दिया यार टूरिस्ट वीजा पर। मतलब हद ही हो गई है पाकिस्तानियों।
तुम्हें बिल्कुल अच्छा है यार, डूबो डूबो तुम लोग।
तबाही खबरें हमने सुनी। ये खबर भी हम देख चुके हैं कि दो पाकिस्तानी बॉक्सर अभी कॉमनवेल्थ गेम्स में तीन साल या दो साल पहले की बात है, गए, गायब हो गए यूरोप में जाके वापस नहीं आए। इसके साथ साथ 1994 की एक मिसाल है कि पाकिस्तान ने स्विमिंग टीम भेजी, चौदह मेंबर थे उसके जापान, और चौदह के चौदह गायब हो गए और आज तक नहीं मिले कि कहाँ गए। इतनी डेस्परेशन है कि अगर कोई पाकिस्तानी शहरी किसी इंटरनेशनल ज़मीन के ऊपर उतरता है तो फिर वहाँ पर वो पूरी कोशिश करता है कि अब वापस ना जाना मुझे पड़े। और ये वो मुल्क है जिसकी अज़मत के दावे करते हुए हम थकते नहीं थे। अनफॉर्चुनेटली इस मुल्क का हशर ये कर दिया है कि आज इसको छोड़ने के अलावा यहाँ के नौजवान के पास कोई चारा नहीं है। इस पासपोर्ट के ऊपर प्राउडली हम लिखते हैं कि ये जो मुल्क है जिसमें इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान की टर्म यूज़ की जाती है, तो उसमें कोट अन कोट ये लिखा होता है कि this passport is valid for all countries except for Israel. Israel के अलावा ये पासपोर्ट दुनिया में हर जगह वैलिड है, लेकिन बाकी दुनिया भी आपके पासपोर्ट को कितना वैलिड समझती है ये रैंकिंग बता रही है। और इसराइल के पासपोर्ट की अगर हम बात कर लें तो वो दुनिया का पंद्रहवां सबसे बेहतरीन पासपोर्ट है। साथ साथ ये कि आपको इस पासपोर्ट के ऊपर जो पाकिस्तानी पासपोर्ट है सिर्फ चौंतीस ममालिक में थर्टी फोर कंट्रीज़ अलाउ करते हैं कि आप वीज़ा फ्री एक्सेस कर सकें, यानी कि बग़ैर वीज़ा के या अराइवल वीज़ा के आप जो हैं वो एक्सेस कर सकते हैं सिर्फ चौंतीस ममालिक को 200 प्लस कंट्रीज़ में से। इसराइली पासपोर्ट पे आप दुनिया के 165 कंट्रीज़ में जा सकते हैं विदाउट अ वीज़ा। लेकिन हमारी आप एक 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 लिहाज से आप ये देख लीजिए कि हमारी जो प्राइड है, जो नेशनल प्राइड है, वो कितनी ज़्यादा है और हमारे पैर जो हैं वो ज़मीन पे कितने अंदर धंस चुके हैं।
और भारत भी इसमें बहुत आगे बढ़ रहा है। और लेटेस्ट अभी रशिया के साथ हमारा करीब करीब हो चुका है कि विदाउट वीजा हम रशिया जा सकते हैं। इसके पहले भी कई इधर थाईलैंड और ये और भी कई देशों में कर दिया गया। तो अब लेटेस्ट जो है वो रशिया का स्क्रीनशॉट लगा देता हूं मैं, खबर आपको यकीन हो जाए, क्योंकि सबूत तो देना पड़ेगा ना बॉस। तो रशिया से भी वीजा फ्री एंट्री अब हमारी इंडियंस की होगी और हम इस रैंकिंग में आपसे बहुत ऊपर हैं और आगे बढ़ रहे हैं हम लगातार, और आपसे कहीं ज्यादा कंट्रीज में हमारा फ्री वीजा एक्सेस है, फ्री वीजा हम पहुंच सकते हैं वहां पर, वीजा फ्री एक्सेस।
ये देखने के लिए आपको एनालाइज करना पड़ेगा कि किस सूरत हाल से गुज़र के हमने इस मुल्क को इस नहज पे पहुंचाया है। तो पहली चीज़ ये है कि ज़रा कुछ पासपोर्ट की हिस्ट्री अगर आपको हम बताएं तो इस पर नदीम फ़ारूक पराचा का बहुत अच्छा आर्टिकल मुझे मिला जिसको मैंने पढ़ा, एनालाइज़ किया और और चीज़ें भी देखी। तो उससे साबित होता है कि पाकिस्तान के पासपोर्ट के ऊपर जो तस्वीरें और नाम लिखे गए हैं 1947 से लेके अब तक, वो किसी हद तक इस मुल्क की सूरत हाल को भी रिफ्लेक्ट करते हैं। 47 के अंदर पाकिस्तान का पहला पासपोर्ट बनता है। इसकी तस्वीर अगर आप देखें तो इसके ऊपर दो झंडे हैं जो कि ये सिग्निफाई करते हैं कि ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान दोनों मिल के इस फेडरेशन की बुनियाद रख चुके हैं। साथ साथ इस पासपोर्ट के ऊपर इंग्लिश और उर्दू के अलावा बंगाली टेक्स्ट भी आपको मिलेगा, यानी कि किसी हद तक आपको ईस्ट पाकिस्तान के उस वक्त के ईस्ट पाकिस्तान का कल्चर भी इस पासपोर्ट के ऊपर दिखाई देता था। आगे बढ़ते हुए अगर हम बात करें तो पाकिस्तान ने वन यूनिट स्कीम तैयार कर ली और कहा कि इसके बाद अगर हमने ईस्ट पाकिस्तान का जो सारा वसाइल है उसको लूटना है, अगर उनकी पॉलिटिकल लेजिटिमेसी को तबाह करना है, अगर उनको उनका ड्यू शेयर नहीं देना, तो फिर हमें वन यूनिट बनाना पड़ेगा। वन यूनिट का मतलब यह है कि सारा वेस्ट पाकिस्तान को एक सूबे का दर्जा दे के ईस्ट के ख़िलाफ़ लड़ाने के लिए बैलेंसिंग फोर्स के तौर पे, बार्गेनिंग चिप के तौर पे इस्तेमाल करेंगे। तो 1954 में दो पासपोर्ट सामने आते हैं, एक ईस्ट पाकिस्तान का पासपोर्ट था, एक वेस्ट पाकिस्तान का पासपोर्ट था। तो जो ईस्ट पाकिस्तान वाला पासपोर्ट था उस पर बंगाली थी और जो वेस्ट वाला था उस पर उर्दू थी। इसके बाद आगे चलें तो 1960 में अयूब खान साहब के अंडर जो रेजीम थी जिसने मार्शल लॉ इम्पोज़ किया, उसके बाद जब पासपोर्ट बना तो उसके ऊपर फ्लैग नहीं थे और जो कलर था पा, पासपोर्ट का वो पहले डार्क ग्रीन था, अयूब खान साहब ने लाइट ग्रीन कर दिया। सिग्निफाई ये किया कि अब पाकिस्तान की रियासत से हमने आइडियोलॉजी को थोड़ा सा कम कर दिया क्योंकि वो एक सेकुलर आदमी थे, बहुत से लोग कहते हैं, इसीलिए पासपोर्ट का ग्रीन कलर उन्होंने थोड़ा सा लाइट कर दिया ये दिखाने के लिए कि मैं थोड़ा मॉडरेट हूँ, मैं इतना भी ज़्यादा फंडामेंटलिस्ट नहीं हूँ, ठीक है। इसके बाद 1984 की अगर हम बात करें तो उसके बाद तो आपको सबको मालूम है कि पाकिस्तान की एक ही बीमारी जिसका नाम ज़ियाउल हक है, उनके आने के बाद तो कुछ बचा ही नहीं ना। 1984 का जो पासपोर्ट था, पहली मर्तबा पाकिस्तान के पासपोर्ट के ऊपर अरबिक टेक्स्ट सामने आ गया। एक ऐसी कौम जिसकी पॉपुलेशन की वन परसेंट आबादी भी अपनी इंडिजिनस लैंग्वेज अरबिक को नहीं मानती, उसने अपने पासपोर्ट के ऊपर अरबी इसलिए लिखी कि इससे पहले भुट्टो साहब ने पॉलिसी बनाई थी कि सारे यहाँ से मिडल ईस्ट जाओ, वहाँ जाके इलेक्ट्रिशियन लगो, प्लम्बर लगो, गटर खोलो, लोगों की सड़कें साफ़ करो। इसीलिए इस पासपोर्ट का मतलब ही ये ले लिया गया कि अब यहाँ से सिर्फ हमने मज़दूर एक्सपोर्ट करने हैं। और इस पासपोर्ट के ऊपर जो इस्लामाइजेशन थी ज़ियाउल हक की, उसका एक बहुत बड़ा आंसर भी आपको दिखाई दिया जो कि इस टेक्स्ट की फॉर्म में था। साथ साथ ये कि 1984 का जो पाकिस्तान का पासपोर्ट था, ये पहला पासपोर्ट था जिसमें जो पासपोर्ट होल्डर है उसको अपना मज़हब डिक्लेयर करना पड़ता है, यानी कि पासपोर्ट के अंदर लिखा गया कि आपका मज़हब क्या है, जो कि अटरली इर्रेलेवेंट होना चाहिए। अगर मैं बाहर फ्लाई कर रहा हूँ तो आपने सिर्फ मेरा क्रिमिनल रिकॉर्ड देखना या मेरे फाइनेंसेस देख लें, इसके अलावा आपको मेरी आइडियोलॉजी देख के क्या मिलेगा। मैं किसी बाहर की ज़मीन में अगर उतर रहा हूँ तो उसमें मेरा किसी फेथ से ताल्लुक़ होने का कोई ज़मीन आसमान का कोई फ़र्क, कोई ताल्लुक़ कुछ भी नहीं है। लेकिन ज़िया साहब ने चूँकि एक ऐसी थिंकिंग को प्रमोट किया जो कि ऑल इनकम्पसिंग टोटलिटेरियन थॉट थी, जिसमें कोई पर्सनल आइडेंटिटी की सेंस थी ही नहीं सिवाय फेथ के, तो उन्होंने इस पासपोर्ट के ऊपर भी इसको लिखवाया। और साथ साथ हमने जो पूरी दुनिया में हम इस्लामोफोबिया के लिए रोते हैं, हमने ये बुनियाद रखी कि 1984 के पासपोर्ट में पहली मर्तबा आपको फॉर्म साइन करते हुए ये डिक्लेयर करना पड़ता था कि अहमदीज़ आर इनफिडल्स। कि
यही तो सारा खेल है। जो मजहब की अफीम पाकिस्तानियों को खिलाई गई, यही तो करना था। मुस्लिम उम्मा, रिलीजन फर्स्ट, नेशन गया भाड़ में। और वो आज दिखता है। आप किसी से भी पाकिस्तान में पूछे राह चलते कि आपके लिए मजहब पहले है या पाकिस्तान पहले है, वो बोलेगा मजहब पहले।
हमारे लिए क्या, हमारे लिए नेशन फर्स्ट है या फिर मज़हब फर्स्ट है? आपके ख्याल से मज़हब पहले है या नेशन पहले है?
पहले मज़हब तो सबसे पहले मज़हब होना चाहिए, उसके बाद ये जो नेशन इंसानियत है वो।
मज़हब वो आप बताएं, नेशन पहले या मज़हब पहले?
मज़हब।
मज़हब पहले। आप भाईजान, मज़हब पहले या नेशन पहले?
मज़हब।
मज़हब। आप बताएं, मज़हब पहले।
मज़हब पहले।
देखें या ये देखें, इस्लामिक एक कंट्री है, यहाँ पे हमारी ये सोच है। अब।
और उसकी वजह से पाकिस्तान की हालत क्या हुई? पाकिस्तान का कंट्रोल उन्हीं लोगों के पास रहा जो चाहते थे शुरू से, जिनके पास कंट्रोल है। वही कुछ फैमिलीज हैं वो घूमती फिरती हैं और आम लोग ये चूरन खाकर मस्त।
कि एक फ़िरका जो है वो उसका ताल्लुक़ कुफ़ार से है, वो साइन करके आपको पासपोर्ट मिलेगा और आज तक यही कंटिन्यूड पॉलिसी है। क्या ताल्लुक़ है इस बात का कि मैंने अगर मुल्क को छोड़ के बाहर जाना है तो उसके लिए मैं पहले एक सेक्ट के ख़िलाफ़ या एक कम्युनिटी के ख़िलाफ़, वो मुस्लिम है गैर मुस्लिम है, मेरा इससे क्या लेना देना है कि मैं पासपोर्ट के लिए अप्लाई करने आया हूँ या फिर मैं उधर अपना फेथ का टेस्ट देने के लिए आया हूँ या हिसाब देने के लिए आया हूँ अपनी ज़िंदगी का। तो ये भी इस पासपोर्ट के अंदर शामिल कर लिया गया। और इसके बाद में जब ज़िया साहब की डेथ होती है और पाकिस्तान को थोड़ा सा सांस आता है तो नाइनटीन नाइन्टीज़ में दोबारा से जो अरबिक टेक्स्ट था उसको रिमूव कर दिया गया। मुशर्रफ साहब आए, मुशर्रफ साहब ने आके कोशिश ये की कि इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ़ पाकिस्तान को हटा के रिपब्लिक ऑफ़ पाकिस्तान में लिखवा लूँ, लेकिन जैसा ही ये करने की कोशिश की गई तो मजहबी जमातों की तरफ से एक संगीन किस्म का एहतजाज हुआ और मुशर्रफ साहब भी खामोश होकर बैठ गए और उनको भी ये आइडिया हो गया कि पूरी दुनिया में अगर आपने जाना है तो अपने माथे के ऊपर ये लिख के जाना है कि हमारी बाइसेस क्या हैं या फिर हमारी पर्सनल आइडेंटिटी सिवाय हमारे फेथ के कुछ भी नहीं है। ना पश्तून है, ना पंजाबी हैं, ना बलोच हैं, ना सराइकी हैं, ना गिलगिती हैं, ना कश्मीरी हैं, कुछ भी नहीं है। हम सिर्फ ये हैं जो हमारे पासपोर्ट के ऊपर लिखा हुआ है। तो ये आपको एवोल्यूशन ये बताती है। इसको बताने का मकसद ये था कि कभी इस पासपोर्ट पे इस्लामिक रिपब्लिक लिखा गया, कभी सिर्फ रिपब्लिक लिखा गया, कभी अरबी आ गई, कभी उर्दू आ गई, कभी बंगाली आ गई, कभी रिपब्लिक खाली आ गया, इस्लामिक हटा दिया गया, कभी उसको वापस ले आए। ये आइडियोलॉजिकल जो मजाक है ना, इसीलिए इस मुल्क की बर्बादी हुई है, जिसकी वजह से दुनिया भर में प्रेजुडिस है एक आपके ख़िलाफ़, क्योंकि लोगों को पता है कि आपने जिस किस्म का मुआशरा तश्कील दिया है वहाँ ना सेंस ऑफ सिक्योरिटी है, ना वहाँ सेंस ऑफ मोबिलिटी है, कोई बाहर से आके इधर फ्रीली मूव नहीं कर सकता। और टूरिज़्म के तमाम आर्ग्यूमेंट्स जो किए जाते हैं सब के सब फेल्ड और फ्लॉप हैं।
अगर आप ये समझते हैं कि इस मुल्क के अंदर सेंस ऑफ सिक्योरिटी दिए बगैर आपका नॉर्थ बहुत खूबसूरत है, उसकी रील बना के आप गोरे को यहाँ ले आएंगे, वो कभी भी नहीं हो सकता, क्योंकि आपका जो टेररिज्म का इंडेक्स के अंदर जो आपकी हिस्टोरिकली इन्वॉल्वमेंट रही है, उसके बाद से कोई आने को तैयार नहीं है। यहाँ पे आप देख लीजिए कि एफडीआई कितनी यहाँ पे आती है या इंटरनेशनल टूरिज़्म यहाँ पे कितना हो रहा है। हम जो बात करते हैं प्रोग्रेसिव पाकिस्तान की, एक सेकुलर पाकिस्तान की, एक अमन पसंद पाकिस्तान की, इसी मुल्क के अंदर से हमें गालियाँ और मुश्किलात का सामना फेस करना पड़ता है। और यहाँ पे इज़्ज़त और सलूट सिर्फ उसको मारे जाते हैं जो सिर्फ यूथ को रेडिकलाइज़ करने का एजेंडा लेके बैठा हुआ है और दिन रात वो ब्रेन वॉशिंग करने की बात करता है, टोटलिटेरियनिज्म की बात करता है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को दबाने की बात करता है। वो आराम से दंदनाते फिर रहे हैं और हम जैसे लोगों को पब्लिक हेटरेड भी मोल लेना पड़ता है, और जिनके लिए ये बात कर रहे हैं सबसे पहली गाली वहीं से पड़ती है। तो इस मुल्क का जो ताल्लुक़ पाकिस्तान का आइडियोलॉजिकल वॉर्स लड़ने से रहा कि अफ़गानिस्तान के अंदर प्रॉक्सीज़ पहले हिस्टोरिकली हमने बनाई, फिर इसके अलावा हमने अपने इंडियन बॉर्डर के ऊपर जो प्रॉक्सीज़ बनाई, इसके साथ साथ हमने सोवियत यूनियन से आगाज़ में ताल्लुकात को ख़राब कर लिया। पहले पासपोर्ट का ये हाल नहीं था। आपकी इतला के लिए 1984 में पहली मर्तबा ये हुआ कि यूरोपियन कंट्रीज़ ने including UK on arrival visa Pakistan का कैंसिल किया, जो कि इससे पहले वैलिड था। एटीज़ से पहले कोई पाकिस्तानी भी अपना वीज़ा जो है वो यूरोपियन यूनियन का वहाँ से कोई वीज़ा लिए बग़ैर भी वहाँ पर लैंड कर सकता था, उसको परमिशन थी। लेकिन तब तक आपने पूरी दुनिया पे अनाउंस कर दिया कि हम इस मुल्क को फॉर्म ही हमने इसलिए किया कि हमने जंगें लड़नी है। तो उसके बाद से उन्होंने कहा कि ठीक है, फिर स्क्रूटनी में इजाफ़ा करते हैं, क्योंकि सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी दुनिया भर में फैल गई जो हमने कंट्रीब्यूट की। और उसके बाद में सूरत हाल ये है कि आज तक सबसे बड़ी सक्सेस किसी पाकिस्तानी स्टूडेंट की ये होती है कि वो आके डांस करता है और मिठाइयाँ बांटता है, लोग उसे मुबारकबादें पेश करते हैं अगर उसे किसी यूरोपियन कंट्री का वीज़ा मिल जाए। एक और बहुत बड़ा फैक्टर जो है वो इलीगल इमिग्रेशन है। पाकिस्तान में डंकी लगाने का कारोबार ज़ोर और शोर से जारी है। बड़े बड़े दावे किए जाते हैं कि आइंदा से ऐसा नहीं होगा, लेकिन आज तक ये एजेंट्स जो हैं लाखों कमा रहे हैं, लोगों की ज़िंदगियाँ ख़तरों में डाल रहे हैं, कंटेनरों में बंद करके कश्तियों पे बिठा के यूरोप पहुंचा रहे हैं लोगों को। और डेथ रेट इतना ज़्यादा है कि जो निकलते हैं उसमें से फिफ्टी सिक्सटी परसेंट पहुँचते हैं, बाकी रास्ते में मर जाते हैं। ये हशर किया हुआ है इस कौम का कि यहाँ पे रहने का जो अजाब है उससे बचने के लिए लोग ज़िंदगी भी देने को तैयार हो गए हैं अपनी। इलीगल इमिग्रेशन और ओवर स्टेइंग की वजह से बैरूनी ममालिक आपको वीज़ा देने को तैयार नहीं है। और ये सारे फैक्टर्स कंट्रीब्यूट करते हैं Worst Passport की रैंकिंग में, जिसमें आपका चौथा नंबर इसीलिए है कि आपने एक तो ताल्लुकात डेवलप ही नहीं किए डेवलपिंग वर्ल्ड से, ना आप आधे ममालिक से ट्रेड करते हैं, क्योंकि आपकी फ़ॉरेन पॉलिसी इतनी आइडियोलॉजिकल है कि आपने पहले ही फ़ैसला किया कि ये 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 मुल्क जो है ना, ये हमारे इंटरनेशनल जो एक बयानिया है हमारा, उसके ख़िलाफ़ है, इसीलिए इससे हमने बात नहीं करनी, भारत से हमने ट्रेड नहीं करनी, उनसे हमने बात नहीं करनी। तो हमारी ये जो डॉगमेटिक मेंटालिटी है ना, इसी ने पाकिस्तानी शहरी की ज़िंदगी हराम करके रखी हुई है। चले नॉर्थ कोरिया की तो समझ आती है कि वो तो आपको छोड़ने देते ही नहीं है ना मुल्क, लेकिन यहाँ पर हालात ऐसा पैदा ऐसे पैदा कर दिए जाते हैं कि मुल्क छोड़ने का दिल भी कर रहा हो तो ऑप्शन बचती ही नहीं है। कहाँ जाएंगे? वीज़ा फ्री जो जो without visa arrival countries Pakistan के पासपोर्ट पे वैलिड हैं, उसमें से 95 परसेंट जो हैं वो सारे अफ्रीकन मुल्क हैं जिसमें आप जा सकते हैं। वहाँ जाके क्या फसलें काटनी हैं आपने या घास खानी है वहाँ पे, या ज़ू में कोई पिंजरा आपके लिए रखा हुआ है जिसमें बंद होना है जाके आपने? कुछ भी नहीं ना वहाँ पे इकॉनमी अच्छी है ना कुछ है, तो वहाँ जाके करेंगे क्या? अब जो चौंतीस ममालिक पाकिस्तान को अलाउ करते हैं विदाउट वीज़ा अराइवल की, उसमें कीनिया है, नेपाल है, माशाल्लाह श्रीलंका है, रवांडा है, कंबोडिया है, हेटी है, ठीक है, ये सारे वो ममालिक हैं जहाँ जाके आप अरबों रुपए कमा सकते हैं और तरक्की याफ्ता ममालिक यहाँ पे जाने के काबिल हैं। हम सिर्फ इसके अलावा कहीं नहीं जा सकते। इवन बांग्लादेश, वो मेजॉरिटी जिसने हाथ जोड़ के हमसे आज़ादी हासिल की 1971 में और आज उसकी इकॉनमी पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा बेहतर है, उसका पासपोर्ट भी पाकिस्तान
नहीं, इस बात से मैं अग्री नहीं करता कि हाथ जोड़ के उन्होंने आज़ादी दी, उन्होंने जेनोसाइड सहा है, लाखों लोगों की कुर्बानियां दी हैं, लाखों बहू बेटियों की इज्जत गई है पाकिस्तानी फौजी बूटों के नीचे, तब जाकर उन्होंने आज़ादी ली। उन्हें आज़ादी हाथ जोड़कर नहीं मिली है। और हो सकता है कि आपने तंज में कहा हो तो मे बी ठीक है, बट फैक्चुअल तो ये नहीं है ना कि हाथ जोड़कर आज़ादी तो नहीं मिलेगी जी हाथ जोड़ता हूँ मुझे आप बस छोड़ दीजिए, रहने दीजिए, और वेस्ट पाकिस्तान ने कहा कि ठीक है भाई जाओ, ऐसा नहीं हुआ। खून खराबा हुआ, जेनोसाइड हुआ, लाखों लोग मारे गए, तब जाकर बांग्लादेश के लोगों ने, पूर्वी पाकिस्तान के लोगों ने आज़ादी ली।
पाकिस्तान से पाँच दर्जे आज बेहतर है, फाइव स्पॉट्स। श्रीलंका जो कि रिसेंटली बैंकरप्ट हो गया था, वहाँ सिविल वॉर शुरू हो गई थी, उसका पासपोर्ट पाकिस्तान से छः दर्जे बेहतर है। तो अगर आपने ये कहना है कि वो तो फर्स्ट वर्ल्ड थी, वो पहले से डेवलप थी, तो ये वाली जो वर्ल्ड है जो आपके बाद किसी हद तक डेवलप हुई है, आप तो इसको भी कैचअप नहीं कर सके, पकड़ नहीं सके इसकी तरक्की को। तो इसीलिए पाकिस्तान के अंदर सिर्फ एक सलूशन है कि सबसे बड़ा नासूर जो दहशत गर्दी का है, इसको ख़त्म करने के लिए आपको एक प्रोग्रेसिव यूथ चाहिए, जिसको आप आकर ये बताएं कि कुएं के मेंढक ना बने, दुनिया में जो कुछ हो रहा है उसके साथ चलने की कोशिश करें, साइंसी तरक्की की रफ्तार पकड़ें। लेकिन यहाँ पर तो पाकिस्तान का वाहिद साइंसदान जिसका नाम अब्दुल सलाम है, उसके नाम पे अभी एक साइंस की कॉन्फ्रेंस और साइंस का फेस्टिवल होना था कायदे आज़म यूनिवर्सिटी में, उसको भी कैंसिल करवा दिया, क्योंकि उन्होंने कहा कि आपने ये देखा है कि उसकी पर्सनल आइडियोलॉजी क्या थी और वो पाकिस्तान से कितनी नफ़रत करता था। भाई उसकी ज़ात पे क्या असर है, वो तो कब का मर गया।
ये वो नाजीज जिस तरह फॉर्म साइन करवाया करते थे ना आपसे कि अगर आपकी एलिजेंस हिटलर के साथ है तो फिर आप यहाँ साइंस प्रैक्टिस करें, अदरवाइज़ दफ़ा हो जाएं। ये वो सूरत हाल है यहाँ पे। इसीलिए इस मुल्क के अंदर अगर आपने हालात बेहतर करने हैं तो सबसे पहले अपने नेबरिंग कंट्रीज़ के साथ इंसानों वाले ताल्लुकात बनाने पड़ेंगे, नंबर वन। अब सोल्यूशन सुन लें, क्योंकि इल्ज़ाम यही लगेगा कि सोल्यूशन आपने प्रोवाइड नहीं किया। तो पहला सोल्यूशन ये है कि bring peace to your neighbourhood, do not contribute to any radicalism in the region by the sheer force of your proxy wars, number one. Number two, stop brainwashing your people to hate your neighbours. अपने इर्द गिर्द रहने वाली अकवाम के ख़िलाफ़ नफ़रत उंडेलना बंद करें पाकिस्तानी अवाम के अंदर, ताकि वो उनको इंसान समझें और पीपल टू पीपल कांटेक्ट में इजाफ़ा हो। नंबर थ्री, करिकुलम के
नंबर थ्री सुने, ये जो दो बातें कही हैं सईद मुजम्मिल ने, जो सॉल्यूशन बता रहे हैं, पिछले तीन साल से मैं यही बात कर रहा हूं। नफरत, नफरत को दूर करिए भारत के खिलाफ, हिंदुओं के खिलाफ, काफिरों के खिलाफ, और रेडिकलाइजेशन और टेररिज्म को बंद करिए। भारत यही तो डिमांड कर रहा है। भारत डिमांड करता है कि भैया आपकी तरफ से हमारे उधर टेररिज्म की घटनाएं ना कराई जाएं, यही तो डिमांड करता है। और क्या करता है? अब भतेरे पाकिस्तानी आ जाएंगे, नहीं नहीं हम तो बिल्कुल नहीं करते, नहीं करता। अरे भैया एक लाख बार सबूत दे चुके हैं, डोजर दे चुके हैं, हर घटना का डोजर देते हैं, आप मानते ही नहीं। मैंने ये ब्लू कलर की टी शर्ट पहन रखी है और मैं बार बार आपको इसके सबूत दूं कि ये ब्लू कलर की टी शर्ट है और आप उसे ना माने तो इसका कोई रास्ता नहीं है, इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है कि आप देखते हुए बिना माने। आपको पता है कि ये ब्लू है, लेकिन आप कहेंगे नहीं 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 ये तो ब्लू नहीं है, ये रेड है, हम तो नहीं मानते कि ये ब्लू है। तो आप ये कहते हैं कि हमारे यहां है ही नहीं, हम कराते ही नहीं, जबकि कितनी बार हमने प्रूफ दिया है। मुंबई वाले में तो इतने प्रूफ दे दिए हमने कि आपकी मजबूरी बन गई, क्या कहें। लेकिन अब भी आप नहीं मानते। एक आध रिएक्शन चैनल पर आते हैं लोग बैठ के ज्ञान देने, पता नहीं दसवीं पास भी होंगे कि नहीं होंगे, लेकिन वो कहते हैं कि मुंबई तो मुंबई अटैक तो इंडिया वालों ने करा लिया था, खुद ही करा लिया था। वाह जी वाह, कसाब मेरे ताऊ का लड़का था जो यहां से गया था बिहार से, है ना। तो अगर आप लोग ऐसा करेंगे और आप लोग सच को नहीं मानेंगे और जब तक इन दो चीजों को हटाएंगे नहीं, अपनी पीढ़ियों के, अपने जहन से, बच्चों के जहन से नहीं निकालेंगे, नफरत और ये रेडिकलाइजेशन, तब तक आपकी कंट्री का कुछ नहीं हो सकता, कुछ नहीं हो सकता। और किसी और को साजिश करने की जरूरत ही नहीं, आप ही लोग काफी हैं अपने लिए, अपने आप को तबाह बर्बाद करने के लिए। चलिए तीसरा सुनते हैं।
करिकुलम के अंदर चेंजेस करें, क्योंकि बचपन से आप जो जहर इंजेक्ट करते हैं नफ़रत का पाकिस्तानी बच्चों में, वो मरते दम तक उसको कब्र में साथ लेके जाते हैं और वो समझते हैं कि उससे बात नहीं होनी चाहिए, वो हमारा दुश्मन है, ये हमारे ख़िलाफ़ साजिश कर रहा है। साजिश, साजिश और सिर्फ साजिश।
नंबर फाइव ये है कि आप पाकिस्तान के अंदर पॉवर्टी को ख़त्म करें। अगर वो नहीं करेंगे तो लोग इलीगल इमिग्रेशन करते रहेंगे, आपका पासपोर्ट और नीचे जाएगा और तबाह होगा। तो ये सारे चेंजेस अगर आप करेंगे। और पांचवी चीज़ ये कि प्रॉक्सीज़ को बंद करें, पाकिस्तान के अंदर उन ऑर्गेनाइजेशंस को बैन करें जो कि अवाम के अंदर रेडिकलिज्म, फंडामेंटलिज्म फैला रही है। आजकल ये अंग्रेज़ी बोलने वाली फंडामेंटलिस्ट क्लास आ गई है नहीं, जो कि पॉडकास्ट के माइक रख के सामने बैठ जाती है और नया चूरन जो है वो रीब्रांड करके बेचने की कोशिश कर रही है, हालांकि उसके अंदर जो है ना वो सारा कंटेंट पुराना है।
इसको भारत में अर्बन नक्सल्स कहा जाता है, जिसको लेकर हामिद मीर साहब को समस्या हो गई, उन्होंने अरब नस्ल समझ लिया और इतने बड़े पत्रकार, पता नहीं क्या उनका दिमाग घुमा, कहीं कुछ खा पी लिया होगा तो उसमें लगने था, बाद में माफी भी नहीं मांगी उन्होंने, गलत बोला। अर्बन नक्सल शब्द है जो ये पढ़े लिखे अंग्रेजी बोलने वाले लोग जो हैं, जो आपकी विचारधाराओं को टेररिस्ट बनाते हैं।
इनको भी रोकें और इनसे भी बात करें कि आप चाहते क्या हैं। अगर आप इस जमहूरी निज़ाम को और इस रियासत को किसी भी चीज़ को मानने को तैयार ही नहीं हैं तो फिर आप खुल के आके बाहर सड़कों पे तलवारें लेके आ जाएं और मारें एक दूसरे को। उनकी रोकथाम के लिए भी नेशनल एक्शन प्लान जो आपने तश्कील दिया था उस पर अमल करें, अमन व तरक्की की बात करें, अवाम को तालीम दें, पॉवर्टी ख़त्म करें ताकि दुनिया से अच्छे ताल्लुकात कायम हों। और सबसे बड़ी चीज़ कि अपनी फ़ॉरेन पॉलिसी को रैशनल और रियलिस्टिक बनाएं, उसमें से आइडियोलॉजी माइनस करें, अदरवाइज़ आप आधी दुनिया से नफ़रत करते रहेंगे और उन्हीं से कर्ज़ा मांग के ज़िंदगी गुजारेंगे और अपने अवाम को ये कहते रहेंगे कि जिनसे हम कर्ज़ा ले रहे हैं उन्हीं से नफ़रत करो, इसके अलावा कोई चारा नहीं है। तो इस मुल्क को अमन का गहवारा बनाना पड़ेगा, यहाँ फंडामेंटलिस्ट लॉज को ख़त्म करना पड़ेगा। और इस मुल्क के अंदर अगर आपने डाइवर्सिटी ना लेकर आए तो फिर जिस रफ्तार से टेररिज्म बढ़ रहा है, ना आप यहाँ कोई एक्टिविटी करवा सकते हैं, ना इन्वेस्टमेंट आ सकती है और ना इस मुल्क के बच्चों का पेट भर सकता है। बहुत शुक्रिया।
चलिए दोस्तों, वीडियो खत्म हो गया। और बिल्कुल जो आखिर के पॉइंट्स थे, अगर जो मेरे दर्शक मुझे रेगुलर वॉच करते हैं, पाकिस्तान से भी जो रेगुलर वॉच करते हैं, मैक्सिमम 5 में से 4 पॉइंट्स मैं पिछले 3 साल से बोल रहा हूं पाकिस्तानियों के लिए। आप लोगों को मेरी ये बातें बहुत बुरी लगती हैं, आप लोगों को लगता है कि मैं इस्लाम के खिलाफ बोलता हूं, मैं रेडिकलाइज्ड हूं, मुझे पाकिस्तान से नफरत है। मेरे पास तो पाकिस्तान से नफरत करने की वजह है। चार चार जंगें पाकिस्तान ने हम पर की, इसलिए नफरत है। मुंबई अटैक किया इसलिए नफरत है, उरी और पुलवामा किया इसलिए नफरत है, हमारे लोगों को मारा जाता है पाकिस्तानियों के द्वारा, ये नफरत है, हमारे धर्म को नीचा दिखाया जाता है पाकिस्तानियों के द्वारा, ये इसलिए नफरत है। मेरे पास तो वजह है नफरत करने की, आपके पास क्या है वजह नफरत करने की? आपने देश मांगा, हमने देश दे दिया, आपने जमीन मांगी, हमने जमीन दे दी, आपने तो जो मांगा हमने वो दिया।
खैर, तो ये चार पॉइंट सॉल्यूशन दिए उन्होंने, इसकी बात मैं लगातार कहता हूं, रेडिकलाइजेशन, टेररिज्म, नफरत, हेट। लेकिन मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान से ये सब कुछ खत्म होने वाला है, क्योंकि अगर जरा भी जो वहां के सियासी जमातें हैं जो राज करती हैं पाकिस्तान पर, उनको जरा भी समझ होती तो पिछले साल की आपकी रिपोर्ट है, स्क्रीनशॉट लगा देता हूं मैं, पिछले साल की रिपोर्ट है, आपकी टेक्स्ट बुक्स में माइनॉरिटीज के खिलाफ कंटेंट को बढ़ा दिया गया है। अच्छा, वो माइनॉरिटीज के खिलाफ कंटेंट क्या होगा? वही नफरत होगी कि ये गंदे हैं, ये नीच हैं, ये हमसे दोयम दर्जे के हैं, इनका तो खुदा झूठा है, ये झूठे बुतों की पूजा करने वाले हैं। माइनॉरिटीज के खिलाफ कंटेंट में और क्या बढ़ाएंगे? इससे क्या होगा कि आपकी जो मेजोरिटी है उसमें नफरत और बढ़ेगी। और यकीन मानिए, मैं फिर से कह रहा हूं, ये नफरत, उसका हमारे ऊपर कोई असर नहीं है, ना भारत के ऊपर, ना भारत के लोगों के ऊपर, ना हिंदुओं के ऊपर, ना नॉन मुस्लिमों के ऊपर। असर आपके ऊपर है। आपके माइंड्स नेगेटिव हो रहे हैं, आपके माइंड्स करप्ट हो रहे हैं, आपके माइंड्स नफरती हो रहे हैं। और करप्टेड माइंड, नफरती माइंड पॉजिटिव आउटकम लेकर नहीं आता। वो कोई इनोवेशन नहीं करता, वो रॉकेट नहीं बनाएगा, वो मिसाइल नहीं बनाएगा, वो बंदूक बनाएगा और गोली मारने की तैयारी करेगा, वो बम बनाएगा और फटने की तैयारी करेगा। और यही हो रहा है आपके यहां। जो एक परसेंट पाकिस्तानी पढ़े लिखे हैं वो शायद मेरी बातों को समझते हो, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जो पढ़े लिखे होने के बावजूद भी उनको लगता है कि यार ये तो गजब बात करता है। आप रिजल्ट देखिए, 76 इयर्स में इस आइडियोलॉजी को फॉलो करते हुए, इस क्या कहूं मैं, इस चूरन को फॉलो करते हुए आपने क्या अचीव किया? क्या आपने कश्मीर ले लिया? क्या आप अपने देश की इकोनॉमी को आपने ठीक कर लिया? क्या आपने देश के युवाओं को आपने ठीक कर लिया? क्या आपने देश के टैलेंट को आपने प्लेटफॉर्म दिया? कुछ तो ऐसा किया, कोई इंडस्ट्री बिल्डअप की, कोई सेक्टर अच्छा कर रहा हो, कुछ ऐसी चीज बना ली हो जो दुनिया भर में आप एक्सपोर्ट कर रहे हो टेररिज्म छोड़ के। कुछ नहीं किया। पलट के आप हमें देखिए, 76 इयर्स में हमने क्या कहा, क्या किया, क्या कहा और क्या किया। आज हम दुनिया की चौथी सबसे बड़ी इकॉनमी बनने वाले हैं, मैन्युफैक्चरिंग का हब बन रहे हैं, यूनिकॉर्न कंपनीज खुल रही हैं हमारे यहां, सब बन रही हैं, आइडियाज निकल के बड़े बड़े बिजनेस में तब्दील हो रही हैं, यहां से निकले बच्चे दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनीज पर राज कर रहे हैं। यह फर्क है। कमेंट करके बताएं आप क्या कहते हैं। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।